सब्सक्राइब कीजिए डेली ट्रेनिंग न्यूज चानल को और बेल आइकन को दबाएगे लेटिस न्यूज सबसे पहले पाने के लिए राम चन्म भूमी बाबरी मस्जिद विवाद को लेकर केंद्र की नरेंद्र मोधी सरकार ने बड़ा कदम उठाया है केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में याची का दायर कर कहा है कि आयोध्या में जो विवादित स्थल पर हिंदू पक्षकारों को जो जमीन दी गई है उसे राम चन्म भूमी न्यास को सौफ दिया जाए बता दी कि आज ही सुप्रीम कोर्ट में इस मामली को लेकर सुनवाई होनी थी लेकिन जस्टिस बॉबडे की छुटी पर जाने की वज़े से सुनवाई टेल गई मोधी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से कहा है कि आयोध्या में हिंदू पक्षकारों को जो हिस्सा दिया गया है वो राम चन्म भूमी न्यास को दी दिया जाए जबकि 2.771 भूमी का कुछ हिस्सा भारत सरकार को लोटा दिया जाए गौर्दलब है कि आयोध्या में रामजन्म भूमी बाबरी मस्जिद जमीन विवाद के आसपस की करीब 70 एकट जमीन केंद सरकार के पास है इसमें से 2.77 एकट की जमीन पर इलाबाद हाई कोड ने फैसला सुनाया था जिस भूमी पर विवाद है वर जमीन 0.313 एकट की है सरकार का कहना है कि इस जमीन को छोड़कर बाकी जमीन भारत सरकार को सौम दी जाए मोधी सरकार का कहना है कि जिस जमीन पर विवाद नहीं है उसे वापस सौम पा जाए गौरतलब है कि 39 जन्वरी यानि आज सुप्रीम कोर्ट में राम मंदिर मामले की सुनवाई होनी थी लेकिन वर टेल गई सुप्रीम कोर्ट में इस मामले की सुनवाई पांच जजों की पीट कर रही है अगर आपको यह स्टोरी पसंद आई तो लाइक और कमेंट करना मत भूलेगा डेली ट्रेंडिक न्यूस की रिपोर्ट सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल लेटिस्ट और इंट्रेस्टिंग न्यूस के लिए